ओर ना मशीवाय और नाउंव शीवाय ओर्याम। हैं यह कैसी सीटनता का प्रवाब हो रहा है मुझे पर मेरी वुश्मता मेरा ताप जैसे छिन गया हो मुझसे अगनी का सागर बालक ग्रहपती के समक्ष था किन्तु वो उससे भी बहबीत नहीं हुआ और उसका निश्चे अभी भी अटल है हुआ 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 कि मुझे शमा कीजिये प्रभू मैं ही आपको पहचान ना सका किन्तों मुझे अब आपका वास्तविक परीचे ज्यात हो गया है कि आप तो और कोई नहीं सोयम मेरे प्रभू महादेव है है प्रभू अपने स्वाभाविक रूप में मुझे अपने दीवे दर्शन प्रदान करने की क्रीपा कीजिये अर्थाक प्रभू तो पूर में ही वहाँ पॉचकर अपने भक्त की परीख्शा ने रहते हैं कि बालक ग्रहपति सभी परीख्शाओं में सखल होकर तुमने ये प्रमानिक कर दिया है कि भक्ति की शक्ति से कुछ भी संबभा हो सकता है मृत्य वहाँ पराजित किया जा सकता है हाँ वाला परहपति तुमने ऑपनी भक्ति की शक्ति से मृत्य को भी प्रास्थ कर दिया है मैं तुम्हें अभ्यदान देता हूँ और खोशना करता हूँ अगनी देव के श्राप के कारण तुम्हारी मिर्त्यू नहीं होगी पैबु महादेव ने सुयम इस रिशी पुत्र बालक को मेरे श्राप से मुक्त कर दिया नामाशी बालक को मेरे श्राप से मुक्त कर दिया से संसान में सफलता पूर्वक जिवन पिताने का एक नवी नियम स्थापित होगा कि प्रबल इच्छा शक्ति से और निष्ठा एवं श्रधा से प्रियास कर तमस्त बाधाउं को दूर किया जा सकता है और किसी भी कारिय में सफलता प्राप की जा सकती है हे महादेव आपने मेरे श्राप से इस पालक को तो मुक्त कर दिया किन्तु अब मेरी कती क्या होगी क्योंकि अब ताप के स्थान पर मैं शीतलता का विस्तार कर रहा हूं इस प्रकार तो मेरा अस्तित्वी ही मिट गया प्रभू यह तो मेरा अंतिकाही सूचक है किन्तु मेरा ऐसा क्या दोश था जिससे मुझे इतना कठोट डंड प्राप्त हो रहा है और बालक ग्रहपती के पिता का क्या दोश थागनीदेव जिसको आपने श्रापित किया हे अगनीदेव मेरा तो एक मात्र आश्य था कि मैं उस बालक और ग्राम को अनिच्छ से सुरक्षित रख सकता इसलिए मैं अपना धर्म निभाकर पुन्य कर्म कर रहा था एक निर्दोश निर्ही शिशु की रक्षा करने का ही तो धर्म निभाय था नों जिसके समक्ष आप उसकी मृत्यू बनकर प्रस्तुत हुए थे जबकि अभी उसकी मृत्यू का समय नहीं आया था और बाले ग्रहपती का क्या दोश था कि देव जिसकी मृत्यू आपने उसके जन के पूर्वी निर्धार कर दिए ए प्रभू मुझे ख्यमा करें मैं अपने क्रोध पर नियंत्रन नहीं लग सका नियंत्रन ही तो अनिवारी है अभी देव क्योंकि विवहार शक्ति और जीवा पर जिसका नियंत्रन नहीं होता वह अने को भूल करता है और फिर उनी भूलों के चक्र में उलस्ता चला जाता है आपकी अगनी की अनियंत्रन प्रकोप को नियंत्रन में लाने के लिए ही ग्रहपती का जन्म हो है ग्रहपती के तर्ण निश्चे और भक्ति की शक्ति के कारण ही अगनी का ताप शीतलता में परिवर्तित हो गया आप अपने स्वभाविक विभार को तभी प्राप कर सकेंगे जब आप अपनी अगनी को नियंत्रन में रखेंगे स्वयम कहीं उत्पन नहीं होंगे और स्वच्छा से एक सीमा से अधिक अपना विस्तार कर संपून श्रिष्टी को प्रभावित नहीं करेंगे मैं आपको वचन देता हूं प्रभू मैं अपनी अगनी को वहीं उत्पन करूंगा जहां मुझे प्रकट होने का अफसर दिया जाएगा अन्यथा जहां मेरा आवाहन होगा और मेरा प्रभाव सद्व सीमित ही रहेगा प्रभू आपका कोटी-कोटी धन्यवाद प्रभू आपका कोटी-कोटी धन्यवाद प्रभू जब अगनी देव ने सोयंप नियंतरन रखने का वच्चन दे ही दिया है तो संसार में एक और नियम इस्थापित होना चाहिए अगनी के प्रती सबकों सदा सचेत रहना चाहिए अगनी के उप्योग के उपरांथ उसे अवश्य बुजाना चाहिए आनंद और वैसन के लिए अगनी का उप्योग कभी नहीं होना चाहिए तुमने सर्वता उचित का हबालक रहपते आज के उपरांथ तुम्हारी कथा से समस्चगत अगनी के उप्योग के नियम को सदस्मान रखेगा और मैं तुम्हें सभी दिशाओं का नियंद रख होने का आशीश देता हूँ कि तुम अगनी को किसी भी दिशा में आवश्यक्ता से अधिक बढ़ने से रोकोगे और जिस पार्थिर शिवली का तुमने नुमान किया है वो अगनेश्वल दिन के नाम से पतिस्टित रहे हैं और आने वाले समय में जो भी अगनेश्वल लिंग की वो पासना करेंगे उनका जीवन अगनी अध्व अगनी तक किसी भी कुप प्रभाव से सुरक्षित होगा अ जुआ दय है तो अरभु गरहाँ पद्ट की जाँ नहीं प्रभु गरुआ पति दूँ जाँ है प्रभु गरहाँ पति की जाँ प्रभु घर के जए अवतार से ये सीख प्राप्त होती है कि पूर्ण श्रद्धा और पूर्ण इच्छा शक्ति से कोई प्रयास किया जाए तो वो असंभव से भी संभव हो सकता है हाँ गौरी पुत्र यही थी प्रभू ग्रहपती की कथा जिन्होंने अपनी भक्ति से उस अगनी को भी शीतल होने पर विवर्ष कर दिया और अपनी मृत्यू को टाल दिया जै हो प्रभु ग्रहपती की जब तक मैं प्रभु के ग्रहपती अवतार की कथा संपन्द नहीं कर देता तब तक आप समस्त प्रयास करते रहे किन्तु मेरे पास इतना समय नहीं कि मैं उन्हें असफल होता देखता रहूँ मुझे दिवस क्यांच तक लंका अवश्य पहुचना है प्रभु ग्रहपती की कथा भी पूर्ण होने वाली है अब मेरे पास अधिक समय शेश नहीं है कुछ भी हो जाए किन्तु मैं प्रभु के आत्मलिंग को लंका नहीं जाने दे सकता इसलिए मुझे अपनी शक्ति में व्रद्धिकर लंकेश को रोखना ही होगा लंकेश जो कर रहे है वो किसी भी दृष्टी से उचित नहीं किन्तु फिर भी वो अगनी के इतने प्रचंड प्रभाव को सह कर भी आत्मलिंग को स्वयम से दूर नहीं होने दे रहे है और आने वाले समय में जो भी अगनेश्व लिंकी उपासना करेंगे उनका जीवन अगनी अथ्व अगनी तपके किसी भी कूप्रभाव से सुरक्षित होगा प्रभू ग्रहपति की जय कदाचित अगनी से लंकेश की रक्षा करने है तो मुझे भी वही करना होगा जो प्रभू ग्रहपति के लिए स्वयम प्रभू महादेव ने किया था है है अगनीदेव कृप्या शीतल होकर लंकेश के कष्ट को शीण करें यह यह कैसे संभाव है मेरी शक्ति से उत्पन अगनी अचानक शीतल कैसे हो गई यह प्रभू ग्रहपति के नाम को चारण करने का और उनकी कथा सुनाने का सुफल है यह रुख जाईए नंदश्वर जी अपनी तपोशक्ति को व्यार्थ ना कीजिए क्योंकि लंकेश रावण हूँ मैं मुझे कोई ख्टी नहीं पहुचा सकता किन्तु यदि मैं चाहूँ तो तुम सभी शिवगणों को इसी ख्षण मिटा सकता हूँ कि लंकेश यह मात्र तुम्हारा भ्रह्म है कि तुम मुझे अत्वा अनिश्वगणों को कोई छटी पहुचा सकते हो अब तो यह दोनों ही परसपर हिंसा के लिए ततपर हो उठे हैं एक और लंकेश हैं जो तेजित करते हैं और दूसरी और नंदेश्वर जी जो प्रोधित होड़ते हैं इसलिए मुझे ही पुना कुछ कर इन दोनों को रोकना होगा रुप जाये साथधान आप में से कोई भी इस रेखा का उलंगन नहीं करेगा मिली पलताई भी प्लेता थे नी तत्ती दाई भी हे गनपती जी आप इस इस लंकेश का साथ क्यों दे रहे हैं मैं यह लंकेश का नहीं धर्म का साथ दे रहा हूं अंदेश्वर जी क्योंकि प्रभू के आत्मलिंग को शक्ति और हिंसा से प्राप्त करना सर्वता अनुचित है लंकेश ने तो आपको चुनौती दी थी जिसे आप पूर्ण कर प्रभू की आत्मलिंग को प्राप्त कर सकते थे किन्तु आप अत्वा कोई भी अन्यशिवगन उनकी चल्णों को नहीं डिगा सके और कदाचित ये इसलिए हुआ क्योंकि लंकेश जी पर उनके प्रभू महादेव की क्रिपा है और उससे भी अधिक जिनके हाथों में प्रभू की आत्मलिंग रूपी शक्ति और दिव्यता स्थित है तो उन्हें भला पराजित कर भी कौन सकता है मेरे विचार से आप अपने समस्त प्रयास कर चुके हैं इसलिए अब आपको यहां से प्रस्थान करना चाहिए नंदेश्वर जी जो अब तक हुआ वो तो प्रभू की इच्छा से ही हुआ और जो आगे होगा वो भी प्रभू की इच्छा से ही होगा इसलिए आप सभी का क लोटना उच्छेत होगा उच्छेत है ये तो सर्वथा उच्छित हुआ गोरी पुत्र ये आपके समझाने पर सभी यहां से लोट गये अन्य था मैं अपना नियंत्रण हो बैगता किन्तु मुझे इसकी अपार प्रसन्नता है जिन्होंने अगनी को नियंत्रित किया प्रभु शिवशंकर शंभु के उन्ही के अव्दार प्रभु ब्यहपती ने मेरे चारो और छाई अगनी को भी शीतल कर मेरा ही साथ दिया तब तो हमें उनकी स्तूती करनी चाहिए लंकेश कदाचित वो प्रसन्न होकर हमें अपने दर्शन प्रदान करेंगे हाँ हाँ अवश्य मेरे लिए जिनों ने वर्ष्वों तक सही व्यता है मुदी विष्वनर और सुचिश्मती की है कखा तंतान के लिए जिनों ने बर्षों तक सही व्यता है की काम ना सुचिश्मती ने शिव समान पुत्र की तो काशी जाके शिव जी की मुनी ने घौरता पस्या की विश्वेश्व लिंग की मुनी थे कर रहे आराधना तो बाल रूप शिव जी का था लिंग में उन्हें दिखा प्रगट हुए सुचिश्मती के गर्भ में जनम लिया था प्रम्हजी ने ग्रहपती का नाम आप गो दिया ओम नमाशिवा ओम नमाशिवा ओम नमाशिवा प्रणाम प्रभु ग्रहपती प्रणाम कल्यानु यह तो मेरा परमसो भाग्य है प्रभु कि आपकी मुझ पर प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से अपार कृपाद्रिष्टी सदयव बने रहती है जिसके परिणाम स्वरू नंदी जी की तपो अगनी भी शीतल हो गई प्रत्यक्ति ये क्या प्रभु ग्रेहपती जी की दृष्टी तो आत्मलिंग पर हिस्थिर है कहीं ये भी प्रभु वीरभद्र जी और बहरव जी के समान मेरे प्रती आक्रमक तो नहीं होने जा रहे हैं लंकिश रावन आपके हातों में प्रभु का ये आत्मलिंग होने का एक ही संभव कारण है कि आपने सोयम को सता महादेव का परंभग प्रमानेत किया प्रबल इच्छा स्रक्ति और पुर्ण निष्ठा एवं श्रद्धा से कुछ भी संभव हो सकता है प्रतेव जीव को कभी भी किसी से वो कदापी नहीं मांगना चाहिए जिसे प्रदान करना देने वाले को कठीन हो क्योंकि किसी की विवस्ता के कारण उसे जो प्राप्त होता है वो कभी ना कभी उसकी उचित अधिकारी के पास पहुच जाता है अत्वार जा उसका उचित इस्थान होता है वो माहा पहुच जाता है प्रभु ग्रिहपति की सीख नंदी जी के लिए सर्वता उचित है गौरी पुत्र क्योंकि प्रभु के जिन आत्मलिंग पे मेरा अधिकार है वो नंदी जी के इतने प्रयासों के उपरांध भी मेरे साथ ही है सत्य है कभी-कभी एहंकार वश बड़े से बड़ा ज्याने भी छोटी सी बात का गूर रहस्य समझने में असमर्थ हो जाता है गौरी पुत्र किन्तो आपने नंदी जी को यहां से भेजने में भोड़ी शिघरता करती लौटने पर विवश हो गये वो यदि वो प्रभु के वचनों का श्रवन करते तो वो एक श्रेश्ट और आवशक सीख प्राप करते अवश्य कि आज एक अनूठी सफलता प्राप्त की है मैंने समस्त शिवगणों को एक साथ पराजित किया है मैंने ओई टिक नहीं पाया मेरे समख मेरी इतनी अपार शक्ती का उदाहरन प्रस्तुत हुआ है इस जगत में गौरी पुत्र इसलिए मुझे अपनी सफलता का उद्सब बनाना चाहिए अवश्य होगा मेरी इस विजय का उद्सब रुखिये लंकेश जी प्रकृती को हानी पहुचाना अनुचित है अब कोई भी मेरे मार्ग में बाधा बनने का दुस्सा हस नहीं करेगा लंकेश रावण के मार्ग में बाधा पस कीजिए लंकेश रुख जाएए लंकेश एक व्रिक्ष को शती पहुचाना छोटे पौधों के एक छोटे से उपवन को और एक संपूर्ण वन्ष को उजाड़ने के समान है और प्रभू के आत्मलिंग को अपने हाथों में लेकर आप इतना बड़ा पाप मत कीजिए और वैसे भी आप इस वन को यहां की प्रकृती को अत्याधिक शती पहुचा चुके है लंकेश कहीं आप ये तो नहीं भूल गए हैं ना कि समस्त स्रिष्टी के पिता जगत पिता महादेव ही है और उनकी इन संतानों को हानी पहुचा कर आप स्वयम अपने प्रभू को आहत कर रहे हैं और इस प्रकार अन्य जीवों का नाश कर आनंद मनाने का क्या उचित्त्य है लंकेश आज की अपनी सफलता को अपनी बुद्धी पर हावी मत होने दीजिए मैं समझ गया गौरी पुत्र आपका कथन सरवता सत्य है ये कैसे भूल गया मैं कि ये सीख जगत को प्रभू के शरव अवतार ने दी थी शरव अवतार? हाँ गौरी पुत्र वो शरव अवतार जिन्होंने संसार को ये सीख दी कि अपनी सफलता को अपनी बुद्धी पर हावी नहीं होने देना चाहिए और ये सिख तो उन्होंने आपके मामा श्री श्री हरी नाराण के मध्यम से जगत के समक्ष इसका उदाहराण प्रस्तुत किया लंकेश जल ग्रहन कीजी आप लंकेश पिताश्री के शरब अवदार के कथा मुझे विस्तार से सुनाने की कृपा केजिए नारायन जब अपनी छोटी सी विजय के उपरांत नर्सिंग अवदार में अपना नियंत्रण खो चुके थे तब उन्हें रोकने के लिए मेरे प्रभू शिवशंकर शंभू ने अवदार लिया ये उस समय की कथा है गोहरी पुत्र जब हिरन नकश्चप नाम के महाबली महाप्रतापी असुर ने अपने तब से पिता महाप्रम्हदेव को प्रसन्न कर उनसे एक अध्भूत वर्दान मांगा था न दिवस में न रात्री में न भीतर न बाहार न आकाश में न पाताल में न नर से न देव से न यक्ष से न राक्ष से मेरे प्राह किसी से भी न जा सके और उससे भी अधिक ब्रह्मदेव इस संसार में जिसकी भी आपने रचना की है उन में से कोई भी मेरा वद्र कर सके प्राप्त कर्म वह जैसे अमरत्व ही प्राप्त कर चुका था शेक्रिह समस्त लोकों पर विजय पाकर उसने स्वैम को भगवान घोशित कर दिया और सभी को अपनी पूजा करने के लिए विवश करने लगा किन्तु इसके पस्चार उन्ही महान असुर हिरन नकश्यप के परिवार में उनका विरोधी उनके पुत्र प्रहलाद के रूप में जन्म हुआ जो नारायन का भक्त था प्रहलाद ने अपने पिता को भगवान के रूप में सुईकार नहीं किया जो हिरनक अश्यप के लिए इतना असहनिय था कि उसमें अपने पुत्र प्रहलाद का वद्ध करने का निर्णाय लिया किन्त प्रहलाद सदैव अपनी भक्ति के कारण सुरक्षित रहा फिर क्या हुआ दशानन तब एक ओर तो वो अपने ही पुत्र का अंत करने के लिए आतूर था और वहीं दूसरी ओर उसके सेवत सभी को इस प्रकार यातना दे रहे थे जिससे कि वो उसे भगवान के रूप में सुईकार करे और फिर सभी देवता नारायन से सहायता की भीक्षा मांगने वैकुंट धम पहुँच गया हे प्रभुष्वी हरी नारायन अब समस जगत को आप ही संकट से मुक्त करा सकते हैं ओम्हरी नमाहा श्री नमाहा औप हरी नमाहा श्री हरी नमाहा भिनती करूँ भगवन सुईकार करो बिनति करूं भगवन सुईकार करो इश्रिष्टी का तुम ही उधार करो उधार करो बिनति करूं भगवन सुईकार करो रच्तो लीला अब हरी जाहे फिर से एक अवतार धरो बिनति करूं भगवन सुईकार करो बिनति करूं भगवन सुईकार करो ओम हरी नमाहा, श्री हरी नमाहा ओम हरी नमाहा, श्री हरी नमाहा हम सब के पालन हारे हो, इस रिष्टी के रखवारे हो हम सब के पालन हारे हो, इस रिष्टी के रखवारे हो जब जब विपदा आई, जग पे प्रभु आप ही बने सहारे समाधान कोई संकट का दो, जन जन का कल्यान करो कल्यान करो, इनति करूं भगवन सुईकार करो इस रिष्टी का तुम ही उधार करो इनति करूं भगवन सुईकार करो ओम हरी नमाहा, श्री हरी नमाहा ओम हरी नमाहा, श्री हरी नमाहा नारायन, नारायन तब तब आप इस संसार के रक्षा है तू, इस संसार में प्रकट होंगे अब वो समय हमारे समीप है प्रभू प्रभु हेरन कश्यपने सभी अब वो समय आ गया है नरसिंग अवतार, नारायन के क्रोध से उत्पन अवतार जो उत्पन तो हुआ था, स्रिष्टी को संकट से मुक्त कराने के लिए किन्तु, स्रिष्टी के अस्ठित्व पर ही संकट का कारण बन गया और उसी संकट का अंध करने के लिए मेरे प्रभु को शरत अवतार लेना परा